जै मातादी दोस्तों, कैसे हैं आप? माताराली के पासे आप सभी स्वस्त होंगे इस स्लोक में आपको इसली सुनाया है कि इस स्लोक में मातारानी के पूरे नो रूपो का नाम दिया है क्योंकि नो रात्र में मातारानी के नो रूपो का पूजन किया जाता है और नो रूपो के पूजन में नो प्रकार के भोग लगा जाते हैं अगर आप जानना चाहते हैं कि किस रूप को याने मातरानी के कौन से रूप को कौन सा भोग लगा जाता है और इसके लगाने से आपको किस फल की प्राप्ति होती है तो आपको इस वीडियो को अंतक जरूर देखना चाहिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेर करें और अगर मेरे चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब भी कर लें। पहले मैं आपको अपना मत बताता हूं। मेरा मत यह है कि भगवान को या माताराणी को आप कोई सा भी भोग लगा दीजे जो आपके घर में उपलब देए उसी का भोग लगा दीजे माताराणी उसी को ग्हेंड करले की। इसमें कोई नहीं है कि नहीं आपको यही भोग लगाना जरूरी है लेकिन हमारे धर्म शास्त्रों की माने या हमारे शास्त्र की माने तो उसमें प्रत्यक देवी मा के रूप को अलग अलग भोग लगा जाता है और हम क्योंकि हिंडू धर्म को फालो करते हैं तो हमें हमारे श मोहन शक्ति बड़े उसके लिए कौन सा भोग लगाना चाहिए या आपको अगर मान लीजिए कि कोई परिक्षा पास करना है या आपकी बुद्धी को तिक्षर करना है तो कौन से रूप को कौन सा भोग लगाना चाहिए ये भी आपको इस दोरान में आपको बता हुआ तो आ सभी परेशानी दूर होकर शरीर निरोगी रहता है अब दूसरे दिन के बात करते हैं दूसरे दिन होता है ब्रह्मचारणी वहिया का याने माता ब्रह्मचारणी का तो इस दिन अगर आप देवी मा को शकर का भोग लगाते हैं तो उनकी आयू में ब्रत्धि होती है उनकी आय सदस्यों में भी बाड़ देना चाहिए हम बात करतें तीसरे रूप की माता का तीसरा रूप है चंद्र घंटा इस दिन देवी मा को दूद या दूद से बनी मिठाई या खीर का भोग लगाना चाहिए और फिर इस भोग को ब्राम्मनों को दान करना चाहिए इससे मनुष्य क के सारे दुखदर्द दूर होकर परम आनंद की प्राक्ति होती है हम बात करते है मा के चोथे रूप की जो कि एक कुश्मांडा रूप तो इस दिन देवी मा को मालपुये का भोग लगाना चाहिए इसके पश्चात इस भोग को मंदिर के ब्राम्मनों को दान करना चाहिए ऐसा करने से मनुष्य की बुध्धी का विकास होता है तथा साथ ही डिसिजन लेने की चमता बढ़ती है और जो स्टूडेंट इस भोग को लगाते हैं इस दिन तो उनको पैक्षा में सफलता अवश्य प्राप्त होती है चले बात करते हैं पांचवे रूप की मा का जो पां मा का छटा रूप है कात्या यानी इस दिन देवी मा को शहत का भोग लगाना चाहिए इस दिन शहत का भोग लगाने से मनुष्य की आकरशन शक्ती में अत्यंत ब्रद्धी होती है तथा सम्मोन शक्ती में भी ब्रद्धी होती है तो जो मनुष्य अपनी सम्मोन शक्ती बढ का सात्वा रूप है कालरात्री तो इस दिन देवी मा को गुड का या गुड से बनी बस्तू का भोग लगाना चाहिए फिर इस भोग को ब्राह्मनों को दान दे दना चाहिए इससे मनश्रिक को दुरगटना शोग तथा आकस्मिक संकटों से मुक्ति मिलती है हम बात करते हैं मा के आठफे रूप की जो कि ये महागोरी रूप तो इस दिन देवी मा को नारियल का भोग लगाना चाहिए और नारियल का दान भी करना चाहिए इसके करने से मनश्रिकों आग्याकारी संतान की प्राप्ति होती है और संतान संबंदी सभी समस्याओं से आठफे रूप यानि की महागोरी रूप को अगर आप नारियल का भोग लगाते हैं नारियल का प्रसा चड़ाते हैं और नारियल का दान भी करते हैं तो उनको आग्याकारी संतान की भी प्राप्ति होगी और संतान संबंदी किसी प्रकार की समस्याओं से अगर आ रही है त चलिए लाश्ट में बात करते हैं मा के नवे रूप याने सिद्ध धात्री रूप इस दिन देवी मा को तिल या तिल से बनी चीजों का भोग लगाना चाहिए और फिर ये भोग ब्रामनों को दान देना चाहिए इससे म्रत्यू के डर से राहत मिलती है तथा साथ ही अन्होनी घटनाओं से भी बचा होता है तो इस तरह से आपने जान लिया कि नवरात्र के नो दिन में नो ही रूपों को कोन-कोन से भोग लगा जाते हैं लेकिर ऐसा नहीं है कि आप यही भोग लगा है आप कोई साभी भोग लगा सकते हो और सबसे अच्छा भोग में आपको बताता और लोग अगर कुछ भी ना मिले तो आप बताशा और लोग का भोग दो लगा सकते अगर आप इस ऺई भोग लगाते तो मा इसको भी उसी तरह से ग्रेंड करेंगी जिससे आप दूसरे भोग लगाते हैं तो केसे लगा आपको ये वीडियो और इसमें दीगे जानकरी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज से लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल जोतिश मंद्र को सब्सक्राइब कीजिए आज के लिए इतना ही मिलते हैं एक नए विशे के साथ तब तक आप